42 is here. स्वागत और अभिनंदन आपका Xzimer के इस नए वीडियो में। TNW यानी the natural wash, ऐसी कंपनी जिसके नाम में ही नेचुरल लिखा हो, उसके ब्रांड कितने प्राकृतिक और शुद्ध हैं, यही आप जानेंगे आज के इस पिक और किक सीरीज के वीडियो में। और इस वीडियो में मैंने the natural wash के 38 प्रोडक्ट को रिव्यू किया है और इन प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए जिन इंग्रेडिएंट का कंपनी ने उपयोग किया है उन्हीं को एनालाइज करके मैंने इन प्रोडक्ट्स को पिक और किक किया है। तो इस वीडियो में आप जानेंगे the natural wash के कौन से प्रोडक्ट करें पिक और कौन से किक, ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आपकी जानकारी के लिए। इस वीडियो में मैंने सिर्फ इंग्रेडिएंट एनालाइज किया है। जिन भी प्रोडक्ट्स को मैंने पिक करने के लिए कहा है उनकी विशेषताओं के बारे में बता पाना इस वीडियो में संभव नहीं है। तो आइए अब सबसे पहले बात शुरू करते हैं पहले प्रोडक्ट से, जो है the natural wash का pure rose water. 100% pure rose water है ये, इसे आप पिक कर सकते हैं। नंबर टू पर है कुकुम्बर टोनर। इसको बनाने के लिए कंपनी ने कौन सा प्रिजर्वेटिव इस्तेमाल किया है इसका इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई विवरण नहीं मिलता। और बिना प्रिजर्वेटिव के एलोवेरा को सड़ने से कैसे बचाया ये तो कंपनी ही जाने, इसलिए इस प्रोडक्ट को किक कीजिए। नंबर थ्री पर है Hair Serum. इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं उनमें कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, इसलिए आपको इसे पिक करना चाहिए। नंबर फोर पर है विटामिन सी फेस सीरम। यहां भी कंपनी ने कौन से प्रिजर्वेटिव इस्तेमाल किए हैं इसको नहीं लिखा है और बिना प्रिजर्वेटिव के टोमेटो एक्सट्रैक्ट को सड़ने से कैसे बचाया है इसके बारे में कोई विवरण इंग्रेडिएंट लिस्ट पढ़ने से नहीं मिलता, इसीलिए आपको इस प्रोडक्ट को क्लिक करना चाहिए। नंबर फाइव पर है प्योर एलोवेरा गोल्ड जेल। नाम इतना अच्छा और इनकी इंग्रेडिएंट लिस्ट में इतने सारे टॉक्सिक इंग्रेडिएंट जिसकी लिस्ट आपको अपने स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगी, इसीलिए आपको इसे क्लिक करना चाहिए। नंबर सिक्स पर है वीट रूट लिप बाम। इसको बनाने के लिए फ्रेग्रेंसेस, कलर और डीपीएचपी इस्तेमाल किया गया है, इसीलिए इसको किक कर दीजिए। नंबर सेवन पर है मुल्तानी मिट्टी फेस वॉश। इस प्रोडक्ट को बनाने के लिए पांच से ज्यादा टॉक्सिक इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं, इसलिए आपको इसे किक करना चाहिए। और इसी तरह नंबर एट पर है ग्रीन टी फेस वॉश। इसको भी बनाने के लिए कंपनी ने चार अलग अलग टॉक्सिक इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं, आप इसे किक कीजिए। इसके अलावा कंपनी बनाती है हनी मिल्क सावर जेल, जो है नंबर नाइन का प्रोडक्ट। पहली बात तो इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट इनकम्प्लीट है और दूसरी चीज कंपनी ने इसको बनाने के लिए आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंस का इस्तेमाल किया है, इसलिए आपको इसे किक करना चाहिए। और आइए अब बात करते हैं नंबर टेन के प्रोडक्ट की, जो है नीम हैंड वॉश। इसको बनाने के लिए कंपनी ने तीन टॉक्सिक इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं, इसलिए आपको इसे किक करना चाहिए। नंबर इलेवन पर है डीपिगमेंटेशन Tan Pack. इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट बहुत ही अच्छी है, इसमें कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, आप इसे पिक कर सकते हैं।
वहीं नंबर 12 पर मैंने रखा है Lip Scrub को। इसमें भी कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, सारी इंग्रेडिएंट लिस्ट नेचुरल और प्योर है, आप इसे पिक कर सकते हैं। इसके बाद नाम आता है TNW के Onion Hair Oil का और इस प्रोडक्ट को मैंने 13 नंबर पर रखा है। इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट बहुत ही अच्छी है, अगर आपको यह प्रोडक्ट अच्छा लगता है तो खरीदिएगा जरूर, आप इसे पिक कर सकते हैं। 14 नंबर पर है Oats Scrub. इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, आप इसे पिक कर सकते हैं। नंबर 15 पर मैंने रखा है कॉफी कोकोनट स्क्रब को। इसमें कंपनी ने फिनॉक्सी एथेनॉल मिलाया है, आप इसे किक कर सकते हैं। हर्बल शैम्पू में तो कंपनी ने 5 टॉक्सिक इंग्रेडिएंट मिलाए हैं और इसमें मिला DMDMH एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो बालों के झड़ने के लिए जिम्मेदार है, तो आपको इस प्रोडक्ट को किक करना चाहिए। इसी तरह एवोकेडो मॉइस्चराइजिंग बॉडी लोशन में भी कंपनी ने 5 से ज्यादा टॉक्सिक इंग्रेडिएंट मिलाए हैं, आप इसे किक कर सकते हैं। अंडर आई जेल में भी कंपनी ने फिनॉक्सी एथेनॉल जैसा टॉक्सिक प्रिजर्वेटिव मिलाया है, आप इसे किक कीजिए। वहीं the natural wash की सन डिफेंस SPF 50 cream को बनाने के लिए कंपनी ने कई सारे टॉक्सिक इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं। इनके नाम है एवोबेंजीन, बेंजोफिनॉन, एडिटा और फ्रेग्रेंसेस। आप इसे किक कीजिए। और नंबर 20 पर मैंने रखा है the natural wash के एंटी एजिंग फेस सीरम को। इसको बनाने के लिए जो इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं वे सारे इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट लिस्ट में मेंशन नहीं है, आप इसे किक कीजिए। इसके अलावा कंपनी 4 अलग अलग सोप बनाती है। एक का नाम है Potato Rice Soap और दूसरे का नाम है Purifying Neem Soap. आप इन दोनों प्रोडक्ट्स को खरीद सकते हैं। वहीं चारकोल सोप और oats and honey moisturising soap की इंग्रेडिएंट लिस्ट इनकम्प्लीट है, इसलिए आपको इन दोनों प्रोडक्ट्स को किक करना चाहिए। नंबर 25 पर मैंने रखा है All in one Hair Mask को। इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट में कोई टॉक्सिक इंग्रेडिएंट नहीं है, यह एक ड्राई हेयर मास्क है, आप इसे खरीद सकते हैं, इसलिए आप इसे पिक कीजिए। वहीं कंपनी के आंवला भृंगराज हेयर मास्क को बनाने के लिए 2 टॉक्सिक इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए गए हैं, इसलिए आप इसे किक कर दीजिए। इसके अलावा the natural wash 4 अलग अलग ऑयल्स भी बनाता है और इनके नाम है virgin almond oil, virgin coconut oil, neem oil और Castor Oil. इनकी इंग्रेडिएंट लिस्ट में आपको 100% नेचुरल वर्जिन ऑयल मिलेगा। आप इन चारों ऑयल्स को पिक कर सकते हैं। और आइए अब बात करते हैं the natural wash के इंटीमेट सिक्योर वॉश को। कोई भी इंटीमेट वॉश महिलाओं को नहीं इस्तेमाल करना चाहिए और इस बारे में मैंने विस्तृत वीडियो पहले भी बना रखा है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको इस प्रोडक्ट को किक करना चाहिए। और वहीं कंपनी के एंटी एक्ने पैक की इंग्रेडिएंट लिस्ट इनकम्प्लीट है, इसलिए आपको इस प्रोडक्ट को किक करना चाहिए। The natural wash का Sanitizing Instant Disinfectant Spr आप इसे पिक कर सकते हैं। हालांकि कंपनी ने इसमें आर्टिफिशियल फ्रेग्रेंसेस मिलाए हैं, लेकिन क्योंकि आपको सरफेस की सफाई करनी है इसलिए आप इसे पिक कर सकते हैं। इसके अलावा कंपनी की बीबी क्रीम विथ SPF 30 आती है, इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट इनकम्प्लीट है, आप इसे मत खरीदिए, किक कर दीजिए।
इसके अलावा कंपनी के तीन अलग अलग फेस शीट मास्क भी आते हैं और इनके नाम है vitamin C face sheet mask, papaya face sheet mask, rose face sheet mask. Company ने इन तीनों फेस शीट मास्क को बनाने के लिए कई सारे टॉक्सिक इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं और इनकी लिस्ट आपको स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगी। आपको इन फेस शीट मास्क को किक करना चाहिए। और आइए अब बात करते हैं 38 नंबर के प्रोडक्ट की, जो है बनाना हेयर कंडीशनर। इसको बनाने के लिए कंपनी ने तीन टॉक्सिक इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं और आपको इस प्रोडक्ट को किक करना चाहिए। तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप्त और मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आप the natural wash के प्रोडक्ट को खरीदते समय इस बात की चिंता से मुक्त होंगे आपका कौन सा प्रोडक्ट नेचुरल है या नहीं। और आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप भविष्य में किस कंपनी का पिक और किक का वीडियो देखना चाहते हैं। इस विषय से संबंधित आपके प्रश्नों, सवालों और सुझावों का इंतजार रहेगा। कमेंट कीजिएगा। और मैं हूं डॉक्टर सतीश पांडे और इस वीडियो को आपके लिए एडिट किया है शिल्पी शर्मा ने। और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका अनंत धन्यवाद। नमस्कार।
और अगर आप सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं और सही तरीके से एक्टिव हैं तो आप जिस तरह से अपने आप को वहां प्रोजेक्ट करते हैं, बहुत को कुछ लोग होंगे जो लाइक करेंगे, कुछ लोग होंगे जो आपके वीडियोस को आप बना सकता है ताकि लोग आपके पास जुड़ने के लिए आए। और अगर लोग आपके बारे में जानते भी हैं रहेंगे जब आप अपनी एक्टिविटीज को।